दोस्तों, आप लोगों के कमेंट आते रहे हैं कि हमें ऑफिस में लगाने के लिए एक प्रिंटर की जरूरत है, सिर्फ प्रिंटर फोटोकॉपी नहीं चाहिए, मोनोक्रोम प्रिंटर चाहिए। कई सारे कमेंट्स को हमने देखा तो मुझे लगा कि एक वीडियो बना देना चाहिए जो प्रिंटर आपके लिए बेहतर हो, ड्यूरेबल हो, ज्यादा दिन तक आप उस पर काम कर सके, कम काम हो तब भी ठीक है, ज्यादा काम हो तब भी ठीक है, हर तरह से एक सही प्रिंटर की अगर आपको जरूरत है मोनोक्रोम प्रिंटर की, तो आप इस वीडियो को जरूर देखें। ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। तो दोस्तों, इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी सारी नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी बेनिफिशियल साबित हो सकती है। और दोस्तों, आप लोगों के बहुत सारे प्यार कमेंट के जरिए, लाइक के जरिए हमें मिल रहा है, जिसके लिए मैं आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरीके से आप चैनल पर प्यार बनाए रखें, हम एक से एक वीडियोस इंफॉर्मेशन लेकर के आते रहेंगे। तो आइए दोस्तों, हम बात करते हैं। तो अगर आपको सिर्फ प्रिंटर की जरूरत है, मोनोक्रोम प्रिंटर की जरूरत है, फोटोकॉपी नहीं चाहिए, स्कैनर नहीं चाहिए, तो आपको बिल्कुल आंख बंद करके ड्यूरेबल प्रिंटर चाहिए तो, क्योंकि थोड़ा सा महंगा जरूर है मोनोक्रोम के साथ में अगर देखा जाए तो थोड़ा सा महंगा जरूर है, लेकिन बहुत ही बेस्ट, बहुत ही ड्यूरेबल प्रिंटर है एप्सन का M105। ये मोनोक्रोम प्रिंटर है लेकिन बहुत ही बेहतरीन प्रिंटर है, टैंक प्रिंटर है। सिंगल कलर इसके अंदर डालिए, एक बार रिफिल करेंगे 6000 पेज निकाल करके देगा, जबरदस्त काम करेगा। हेड जो टेक्नोलॉजी है वो वही वाली है जिस पर आप सालों से भरोसा करते हुए आ रहे हैं, सब कुछ वही है, इसलिए इसको चलना बहुत ही अच्छे से है, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, क्योंकि हेड की जो टेक्नोलॉजी है एप्सन का इतना सक्सेस हुआ है जो एप्सन को यहां तक लेकर के आया है कि हर दुकान में एप्सन का प्रिंटर आपको देखने को मिल रहा है। उसी प्रकार से मोनोक्रोम में भी बहुत अच्छा काम कर रहा है। बाकी की अगर हम बात करें तो कनेक्टिविटी 2.0 हाई स्पीड है ही है, उसके साथ में वाईफाई डायरेक्ट है, यानी वाईफाई से डायरेक्ट आप जो है इसको कनेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल से देना है दीजिए, लैपटॉप से देना है दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। प्रिंट स्पीड की अगर बात करें तो 34 ppm है, लगभग लगभग ये लेजर के आसपास का जो है आपको स्पीड देखने को मिल जा रही है। तो क्या प्रॉब्लम है? इंकजेट प्रिंटर कोई लोड नहीं इसका, बिल्कुल भी लगा दीजिए। अगर कोई इन्वर्टर, हल्का फुल्का इन्वर्टर लगा रखे हैं, उससे भी आप प्रिंट आउट दे सकते हैं। बिलिंग वगैरह करना रहता है, सिर्फ बिल वगैरह निकालना रहता है, तो आपके लिए प्रिंटर बहुत अच्छा हो सकता है। क्योंकि मैक्सिमम हमने ये देखा है कि जिनको मैक्सिमम जो है 95 टू 99% जो है प्रिंट जो है उनको ब्लैक एंड व्हाइट निकालना है, लेकिन प्राइस उसी के आसपास रहता है, तो वो कलर ले लेते हैं कि क्या पता कभी जरूरत पड़ जाए। लेकिन दोस्तों, अगर आप कलर प्रिंटर से हमेशा ब्लैक एंड व्हाइट निकाल रहे हैं तो कलर सेक्शन के अंदर, कलर हेड के अंदर प्रॉब्लम्स आ जाती है। कुछ दिनों बाद कलर जाम होने की प्रॉब्लम हो जाती है, ये सब सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। तो अगर ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट आपको बहुत ज्यादा करना है तो मोनोक्रोम प्रिंटर ही लीजिए, आप सुखी रहेंगे।
बहुत दिनों तक आप इस पर काम कर पाएंगे। तो स्पीड भी अच्छी मिल रही है, वाटेज भी बहुत कम होता है। किसी भी इन्वर्टर पर चलाइए जिस पर आप काम कर रहे हैं, अच्छे से कोई भी एक्स्ट्रा पावर की जरूरत नहीं है। 2440 डीपीआई है इसका प्रिंटिंग का, वो भी बहुत ही क्वालिटी अच्छी प्रिंट करके देगा। तो ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर अगर आपको कोई अच्छा प्रिंटर चाहिए जो ढूंढ रहे हैं तो आप इस प्रिंटर के साथ जा सकते हैं। बहुत अच्छा प्रिंटर है ये, ये मार्केट में लोग यूज़ कर रहे हैं, बहुत ही सुखी हैं। एक बार जो है आप रिफिल कीजिए और 6000 पेज निकालिए, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर वीडियो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, चैनल के साथ बने रहने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।